Always welcome Sathiyo, Digital Class हमेशा आपके साथ। साथियों अपनी Fluid Mechanics and machines की सीरीज चल रही है। जो भी कंटेंट अब तक आपने पढ़ा है और आगे इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं, वो सारे नोट्स आप Pdf फॉर्मेट में डाउनलोड कर सकते हैं। जैसा कि अपनी strength of material series complete हो चुकी है, सारे नोट्स आपको Pdf फॉर्मेट में हैं। बेसिक से लेकर आप गेट लेवल तक ये नोट्स इस्तेमाल कर सकते हैं। इससे पिछली वीडियो में साथियों हमने जाना था Angular velocity और वॉर्टिसिटी वेक्टर के बारे में। अब इस वीडियो में हम जानने वाले हैं angular velocity in cylindrical coordinate system. जैसा कि साथियों आपको पहले बताया जा चुका है, अपन ने cylindrical coordinate कार्टेशियन जो कार्टेशियन कोऑर्डिनेट है वो किस प्रकार एक दूसरे में कन्वर्ट किए जाते हैं, आप रेफरेंस के लिए पेज नंबर 58 से 61 तक देख सकते हैं। वहाँ पर डिटेल में बताया जा चुका है एक्स, वाई और जेड ये coordinate system होता है, उसको किस प्रकार cylindrical coordinate system में प्रदर्शित किया जा सकता है। साथ ही वो रेफरेंस ले सकते हैं। यहाँ पर हम डायरेक्ट इस्तेमाल कर रहे हैं इनका। एक्स को आप आर में चेंज करेंगे, वाई को थीटा में, जेड को जेड, इस प्रकार रखते हैं। तो इस प्रकार आपका cylindrical coordinate system क्रिएट हो जाता है साथियों। और यहाँ वेलोसिटी एक्स डायरेक्शन वाली थी आर, अब यहाँ पर वेलोसिटी हो जाएगी साथियों। इस प्रकार कोई रोटेशन ले रहा है तो कहीं आप टेंजेंट खींचते हैं साथियों उस पॉइंट पर, कहीं भी आप वेलोसिटी चेक करना चाहते हैं तो वो वेलोसिटी आपको मिलेगी, ये Angular velocity कहें आप इसे या फिर टेंजेंट वेलोसिटी कहें। इस प्रकार साथियों वेलोसिटी you डायरेक्शन वाली है, एक्स डायरेक्शन वाली, उसको चेंज करते हैं वी आर में। ये वेलोसिटी होती है साथियों रेडियल वेलोसिटी, इस प्रकार की वेलोसिटी। कोई फ्लूइड पार्टिकल रेडियल डायरेक्शन में कितना मूव कर रहा है, ये वेलोसिटी आपको बता दी टेंजेंशियल वेलोसिटी है। और जो अपनी डब्लू वेलोसिटी होती थी जेड डायरेक्शन में, यहाँ पर वेलोसिटी कर दिया, उसको वी जेड से हम प्रदर्शित करते हैं। इस प्रकार इन्हें चेंज करने के लिए इस प्रकार आप कोई भी जैसे आई जे कैप का साइन बनाते हैं, एक्स वाई जेड का बनाते हैं, किस प्रकार इन्हें चेंज किया जा सकता है। आप इस साइन को आप इधर भी ले सकते हैं या फिर चाहें तो इधर किसी प्रकार रोटेशन दे सकते हैं। आप सीरीज जमा लें, आर के बाद थीटा आएगा इधर, यदि इस प्रकार घुमाना चाहें तो इस प्रकार उल्ली तरफ नीचे थीटा आएगा साथियों। तो यहाँ पर ओमेगा आर को हम लिख सकते हैं, ओमेगा आर से क्या आता है थीटा जेड। इस प्रकार साथियों इसको ओमेगा आर लिख सकते हैं या फिर आप लिख सकते हैं omega theta Z is equal to कितना होता है साथियों, जैसा कि पिछली वीडियोज में हम ये ड्राइव कर चुके हैं, हाफ मल्टीप्लाई होता है साथियों। अब यहाँ पर ये थीटा वाला अपना डो आता है, इस प्रकार आप देख सकते हैं यहाँ पर dough divided by dough theta. अब यहाँ इसके साथ आर भी है साथियों, इसे समझने के लिए अभी आप देख सकते हैं जैसा कि ये रेडियस है, इस प्रकार ये कोई एंगल बन रहा है डी थीटा साथियों, यहाँ पर इस प्रकार आप देख सकते हैं। यदि ये एंगल डी थीटा बनता है और ये स्ट्रेट लाइन मानी जा सकती है, बिल्कुल छोटी शॉर्ट लाइन डी एस, तो अब हम लिख सकते हैं ये डी थीटा की जगह लिख सकते हैं D S divided by R. तो इस प्रकार साथियों स्ट्रेट लाइन के लिए जैसा कि डी एक्स हम लिखते हैं या डो एक्स लिखते हैं, डो वाई डो जेड लिखते हैं साथियों, स्ट्रेट लाइन होती है, एक डायरेक्शन होती है। तो स्ट्रेट लाइन के लिए इसे आप इस्तेमाल कर सकते हैं d theta r d S की जगह इस प्रकार। तो आप यहाँ लिखेंगे dow divided by r dow theta. इसे याद रखने के लिए इस साइन को इस प्रकार इस डायग्राम से आप रिलेट कर सकते हैं। और दूसरी जगह जेड आता है साथियों, और वेलोसिटी एक दूसरे की चेंज होती है। जेड वाली वेलोसिटी इधर काम में आएगी, इस प्रकार वी वी जेड इस्तेमाल होगी साथियों, और यहाँ पर डी एस या आर डी थीटा वाली वेलोसिटी इधर इस्तेमाल होने वाली है। तो यहाँ पर ये वेलोसिटी हम इस्तेमाल करने वाले हैं वी थीटा, या इसे टेंजेंशियल वेलोसिटी या सर्कमफेरेंशियल वेलोसिटी आप कह सकते हैं। इस प्रकार ये होता है dow V Z divided by r dow theta minus dow V theta divided by dow Z. इसी प्रकार अब आप निकालना चाहें ओमेगा थीटा, ओमेगा थीटा निकालने के लिए आप लिख सकते हैं साथियों, अब थीटा से आगे जेड और आर है तो आप इसे इस प्रकार लिख सकते हैं जैसा कि इस अक्ष के सापेक्ष होता था। अपन ने angular velocity निकाली थी उसमें एक्स वाई जेड डायरेक्शन में कार्टेशियन कोऑर्डिनेट में, तो ये प्लेन होता था। इस प्रकार ये रोटेशन या फिर ये सर्किल इसी प्रकार से इन्हें क्रिएट करता है। थीटा की जगह आप लिख सकते हैं जेड आर थीटा, यहाँ पर इज इक्वल टू हाफ से मल्टीप्लाई है साथियों, ये भी dow V R divided by dow Z, और यहाँ दूसरा आएगा साथियों r dow divided by dow r. इस प्रकार हम प्रदर्शित करते हैं। ये डो जेड वाली वेलोसिटी इधर है साथियों वी जेड, और आर वाली वी आर वेलोसिटी इधर इस्तेमाल करते हैं। अब इसी प्रकार हम ओमेगा जेड के लिए लिख सकते हैं। ओमेगा जेड के लिए साथियों इस सर्किल से आर डी आर और थीटा लिखेंगे, तो इस प्रकार आप देख सकते हैं आर थीटा लिख दिया है, ओमेगा आर थीटा हाफ से मल्टीप्लाई है, और यहाँ वन डिवाइडेड बाई आर है साथियों, dow divided by r V theta divided by dow r. यहाँ आप देख सकते हैं dow divided by dow r है और आर वी थीटा या वी टी ऊपर इस्तेमाल किया गया है और वन डिवाइडेड बाई आर इनसे बाहर है साथियों, और माइनस में dow divided by r dow theta और यहाँ इंटू में वी आर, ये माइनस में है साथियों। इस प्रकार ये तीन वेलोसिटी आप एक्सप्रेस कर सकते हैं। हेयर वी थीटा और V T is tangential velocity, जैसा आपको बीच बीच में इस्तेमाल हो रही मिल रही है साथियों, ये, ये आप देख सकते हैं वी थीटा, इसे आप टेंजेंशियल वेलोसिटी कहेंगे, वी थीटा से या वी टी से इसे आप प्रदर्शित कर सकते हैं। यदि आप चाहते हैं इनका डेरिवेशन आपको कर कर दिखाया जाए या फिर कोई अपडेट हो आपके लिए, यहाँ पर स्पेस है साथियों, आप अपडेट लिख सकते हैं, ब्लैंक पेज लगा सकते हैं डेरिवेशन के लिए यदि आवश्यकता होगी और आपकी रिक्वायरमेंट होगी, कुछ कमेंट आएंगे, बहुत ज़्यादा डिमांड होगी इसकी, इस टॉपिक को डिटेल में फिर से कवर किया जाएगा। अभी आप अंडरस्टैंडिंग के लिए ये वाली वीडियो अपनी देखें, जिससे आपको पता चल जाएगा किस प्रकार कोऑर्डिनेट एक दूसरे में चेंज किए जा सकते हैं। उम्मीद करते हैं साथियों वीडियो में दी गई जानकारी आपको अच्छे से समझ में आई होगी। अभी भी आपका कोई कन्फ्यूजन है तो आप हमसे कमेंट कर कर पूछ सकते हैं साथियों, आप अपने विचार हमारे साथ साझा कर सकते हैं। आप चाहें तो कांटेक्ट भी कर सकते हैं, कॉन्टैक्ट लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। वीडियो को अंत तक देखने के लिए, चैनल को सपोर्ट करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगली वीडियो में।